हेलो प्यारे बच्चों, welcome back to Organise Knowledge channel. और आज की इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे worksheet number 28 for class seventh mathematics की बच्चों ये worksheet है जो आपके लिए 31 दिसंबर 2020 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की worksheet का टॉपिक है बेटा डेटा हैंडलिंग। तो आज हम डेटा हैंडलिंग के बारे में करेंगे और हिंदी की worksheet आपके लिए ऑलरेडी अपलोड की जा चुकी है। चैनल पर विजिट करके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर विजिट करके आप जो है इस worksheet को अपनी कॉपी में कर सकते हो और समझ सकते हो। तो ये बेटा स्टार्ट करते हैं डेटा हैंडलिंग। तो आपको ये बहुत ही सुंदर मंडला आर्ट दी गई है और इससे रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पर कंप्लीट करनी है। तो देखिए from the art above complete the following table. तो आपको ये टेबल जो है वो कंप्लीट करनी है। इसमें आपको दिया गया है write name of shapes you observe, कि आपको ये जो मंडला आर्ट है इसमें कौन कौन सी शेप्स आपको नजर आ रही हैं, and write the count of the shape in the art, और आर्ट के अंदर कौन कौन सी शेप जो है वो कितनी दी गई हैं उनका नंबर भी लिखना है और फिर उनके टैली मार्क्स भी आपको करने हैं। एग्जाम्पल के लिए दिया गया है जैसे ट्राइंगल, तो देखिए ये है ना, ये क्या है, ये ट्राइंगल है। तो ट्राइंगल जो है यहाँ पर अगर आप काउंट करते हो तो कितनी है ट्राइंगल, ट्राइंगल टोटल कितनी है, बारह है, ठीक है, ट्वेल्व है। और उसके लिए फिर आपने टैली मार्क्स जो है ईजिली बना सकते हो, लास्ट worksheet में हमने किया था, ठीक। तो इस तरह से हमें सारी शेप्स जो है वो काउंट यहाँ पर करनी है। सो बेटे पहले हम यहाँ से शेप जो है उनको काउंट कर लेते हैं कि कितनी कितनी शेप जो है हमें यहाँ पर देखिए कौन कौन सी शेप कितने नंबर में दी गई है। तो ये जो है हमने देख लिया, जो त्रिभुज है वो तो हमारे पास दिया गया है बारह नंबर है, ठीक है, ट्वेल्व है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट हमारे पास अगर हम देखें तो ये है, ठीक है, ये क्या है, ये वर्ग है, ये स्क्वायर है, ठीक है। तो ये क्या है, स्क्वायर। तो स्क्वायर कितने दिए गए हैं, स्क्वायर भी अगर आप इनको काउंट करोगे तो ये टोटल कितने होंगे, स्क्वायर भी आपके पास टोटल ट्वेल्व होंगे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए बेटा, नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिया गया है ये वाली शेप, ये वाली शेप जो आप देखिए, ये वाली शेप हमारी क्या है, ये वाली शेप हमारी है ट्रेपीजियम, ठीक है। तो ट्रेपीजियम हमें यहाँ पे कितने दिए गए हैं, ट्रेपीजियम दिए गए हैं यहाँ पर, ये भी आपके अगर देखोगे तो ये भी कितने हैं, ट्वेल्व हैं। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है हमारा पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम देखिए, एक तो पैरेललोग्राम ये वाले हैं, दूसरा पैरेललोग्राम ये वाले हैं और थर्ड पैरेललोग्राम जो है ये वाले हैं। और अगर आप इनको काउंट करोगे तो ट्वेल्व तो ये होंगे, ट्वेल्व जो है ये वाले हैं, ठीक है, ये वाले होंगे ट्वेल्व। और उसके अलावा ये जो ब्लू में है ये भी कितने हैं, ये भी आपके ट्वेल्व हैं, यानी टोटल पैरेललोग्राम जो हो गए आपके, ठीक है, वो कितने हो जाएंगे, टोटल पैरेललोग्राम आपके हो गए थर्टी सिक्स। तो ये सारी शेप हमें इतने इतने नंबर में दी गई हैं। नेक्स्ट देखिए, अब हम यहाँ पर इसको टेबल को कंप्लीट करना है। आपको write the name of shapes you observe, आपको यहाँ पर जो भी शेप आपने ऑब्जर्व की है उनका नंबर लिखना है और टैली मार्क्स करने हैं।
सो बेटा यहाँ से आप लिख देंगे, ये आपके लिए लिख दिया गया है। स्क्वायर देखिए, स्क्वायर कितने हैं, twelve in number, trapezium twelve, parallelogram है थर्टी सिक्स, ट्राइंगल दिया गया है ट्वेल्व। तो ट्राइंगल के लिए जैसे यहाँ पे टेली मार्क्स बनाए गए हैं उसी तरह आप स्क्वायर के लिए ये भी ट्वेल्व है, ये भी ट्वेल्व है, ये भी ट्वेल्व है, सेम इसी तरह से तीनों के लिए बना देंगे। ठीक है, अब हम देखिए, अब हम करेंगे पैरेललोग्राम के लिए। तो पैरेललोग्राम में कितने दिए गए हैं, थर्टी सिक्स दिए गए हैं। तो इसी तरह थर्टी सिक्स यानी हम एक बार कितने लिखते हैं, फाइव लिखते हैं ना, फाइव दिखाते हैं ऐसे, तो कितने लगेंगे, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और एक अकेला रह जाएगा, यानी सेवन जो है आपने ऐसे पेयर बना देने हैं। तो देखिए one two three four five हो गए। इस तरह से बेटा आपने सेवन जो है पेयर बना देने हैं। ये देखिए थ्री फोर, ये हो गए फाइव और ये हो गए सिक्स एंड सेवन और एक अकेला रह गया। ठीक है, नहीं एक और बनेगा, ये हो गए हमारे सेवन। ठीक है, one two three four five six seven, तो थर्टी फाइव और एक बेटा ये रह गया, कितने हो गए टोटल थर्टी सिक्स। तो इस तरह से टेली मार्क्स आपको बना देने हैं, सेम ये वाले यहाँ पर भी और ये वाले यहाँ पर भी। उसके बाद देखिए बेटा नेक्स्ट देखते हैं, write count of shapes from the table in data form in ascending order. तो आपको ये जो दिया गया है, ये जो शेप्स का नंबर है काउंट ऑफ शेप्स, ये आपको असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो असेंडिंग ऑर्डर में आप लिखेंगे तो असेंडिंग ऑर्डर में देखिए तीन तो हमारे पास ट्वेल्व ही हैं, तो असेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे तो ट्वेल्व हो गया, उसके बाद फिर से ट्वेल्व है, फिर से ट्वेल्व है और फिर क्या है थर्टी सिक्स है, असेंडिंग ऑर्डर में हो गया। नेक्स्ट देखिए, write the number which appear most. तो आपको कौन सा नंबर यहाँ पे सबसे ज़्यादा है, तो कौन सा नंबर है बेटा सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा है थर्टी सिक्स। उसके बाद देखिए write the name of shape whose number is, write the number which appear most, तो कौन सा है यहाँ पर थर्टी सिक्स है। उसके बाद देखिए write the name of shape whose count is maximum. तो कौन सी शेप है बेटा जिसका नंबर थर्टी सिक्स है मैक्सिमम, कौन सी है, पैरेललोग्राम है। तो आंसर सामने लिखा हुआ है। फोर्थ वन देखिए, write the name of shapes whose count is minimum. तो मिनिमम कौन सी है, तो मिनिमम बेटा देखिए जो है आपको तीनों नाम लिखने हैं। यहाँ पे मैंने एक लिखा है ट्रेपीजियम, बाकी आप यहाँ पर तीनों नाम लिखेंगे, स्क्वायर भी आएगा, ट्रेपीजियम भी आएगा और ट्राइंगल भी आएगा। यानी आप कह सकते हो यहाँ से कि जो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर होगा आपका, ये तीनों जो है आपके क्वेश्चन नंबर फोर में आ जाएंगे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट देखिए, find the range of the data in the table above. तो अबव टेबल में आपको रेंज निकालनी है डेटा की। तो रेंज कैसे निकालते हैं बेटा, मैक्सिमम में से मिनिमम घटा दीजिए। मैक्सिमम कितना है, मैक्सिमम है थर्टी सिक्स, ऊपर कर लेते हैं। देखिए मैक्सिमम हमारे पास यहाँ पे कितना है, मैक्सिमम है थर्टी सिक्स, मिनिमम है बेटा ट्वेंटी फोर, और रेंज निकलेगी तो क्या होगा, थर्टी सिक्स में से ट्वेल्व माइनस कर, मिनिमम है बेटा यहाँ पे, एक मिनट देखिए मिनिमम जो है यहाँ पे आपका ट्वेल्व कर लीजिए, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू है write the number which appear most. तो सबसे ज़्यादा जो नंबर यहाँ पर अपीयर हो रहा है वो आपको बताना है। तो कौन सा नंबर अपीयर हो रहा है, वो हो रहा है थर्टी सिक्स, ठीक है। Write the question number third दिया गया है, write the name of shape whose count is maximum. तो बेटा मैक्सिमम कौन सी शेप है इसमें, पैरेललोग्राम है, आंसर सामने है। Number four, write the name of shape whose count is minimum. तो मिनिमम बेटा तीनों की इक्वल है तो तीनों के नाम लिखेंगे, ट्रेपीजियम भी है, ट्राइंगल भी है और स्क्वायर भी है। नेक्स्ट देखिए, find the range of the data in the table above. तो डेटा का जो है रेंज निकालनी है, तो रेंज कैसे निकालते हैं, मैक्सिमम में से मिनिमम घटा दीजिए। मैक्सिमम कितना है आप ऐसे लिखेंगे, maximum in number thirty six, minimum in number twelve, और रेंज क्या निकल जाएगी, थर्टी सिक्स में से ट्वेल्व माइनस करेंगे तो आंसर आ जाएगा आपका ट्वेंटी फोर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपको यहाँ पर गिवन है, how would you find the average of your online classes in hours for the whole week. तो आपको आप पूरे वीक में जितना टाइम आप, आप जो है स्टडीज़ पे लगाते हो तो वो जो है आपको यहाँ पर लिखना है। मान लीजिए आप मंडे से लेकर सैटरडे तक पढ़ाई करते हो, संडे को आप जो है इंजॉय करते हो, ठीक है। तो मान लीजिए आप जो है पर डे आप देखिए जैसे मंडे को थ्री आवर्स लगाते हो, ट्यूसडे को आप फोर आवर्स पढ़ते हो, वेडनेसडे को आप फोर फिर फोर आवर्स पढ़ते हो, तो इस तरह से आपको यहाँ पर अपना क्या एक डेटा जो है वो लिखना है और फिर आपको उसकी एवरेज निकालनी है। तो आइए बेटा करते हैं इसका आंसर। तो देखिए यहाँ से मंडे जो है थ्री आवर्स है, ट्यूसडे फोर आवर्स है, वेडनेसडे बेटा फोर आवर्स है, थर्सडे फोर आवर्स है, फ्राइडे आपने फोर आवर्स लिए, सैटरडे आपने फाइव आवर्स लिए। तो एवरेज कैसे निकलेगा, total hours divided by number of days. तो यहाँ पे आपने टोटल कर लिया, ठीक है। आप अपनी मर्जी से ये ले सकते हैं बेटा, कोई ऐसे इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है कि यही लिखा है तो आप यही करेंगे, आप जो भी जितना टाइम आप स्पेंड करते हो वो आपको यहाँ पर लेना है। तो इसको टोटल किया आपने, ठीक है, ये हो गया आपका ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाई सिक्स। तो एवरेज कितना निकल गया, फोर आवर्स का यहाँ पर एवरेज निकल गया। तो यहाँ से आप इस क्वेश्चन का आंसर कर लेंगे। नेक्स्ट देखिए, find the mean, median and mode of the following data. तो बेटा आपको ये डेटा दिया गया है, इसमें आपको मीन, मेडियन और मोड तीनों चीजें जो है आपको निकालनी है। तो आइए बेटा करते हैं इसका आंसर। सो यहाँ से सबसे पहले हम मीन निकालेंगे। तो इसमें देखिए, इसमें ये नंबर दिए गए हैं हमें two two three five six seven three nine and eight. तो सबसे पहले मीन निकालेंगे। मीन निकालने के लिए क्या करेंगे, sum of number divided by total number, ठीक है, sum of number divided by total number. तो ये हम इसमें कर देंगे। तो सम कितना आया, इन सब का सम जो आएगा वो आएगा हमारा फोर्टी फाइव और डिवाइडेड बाय टोटल नंबर कितना है हमारा, टोटल नंबर आया नाइन। तो हमारे पास क्या आ गया, मीन कितना निकला, मीन हमारा निकला फाइव, ठीक है। नौ से इसको नाइन से डिवाइड किया ना हमने, फाइव आया तो मीन निकल गया हमारा फाइव। नेक्स्ट हम निकालते हैं बेटा मीडियन। तो देखिए मेडियन हम निकालेंगे, उसके लिए क्या करेंगे, हमने इन सबको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दिया, यहाँ ऐसे हमने इनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दिया सभी नंबर्स को। उसके बाद हमने ये फॉर्मूला अप्लाई किया N plus one divided by two N N कितना है हमारे पास यहाँ पे बेटा, एन जो है वो नाइन है, नाइन ये नंबर नाइन है, देखो one two three four five six seven eight nine, total nine है। Nine plus one divided by two, nine plus one कितना हो गया टेन, डिवाइडेड बाई टू कितना आ गया फिफ्थ, तो फिफ्थ नंबर हमारा क्या हो जाएगा, फिफ्थ हमारा यहाँ पर मेडियन है। तो देखिए one two three four five, तो फाइव जो है हमारा यहाँ पे मेडियन है, ठीक है। तो बेटा फिफ्थ नंबर देखना है, तो ये बाई चांस ये फाइव ही है, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि फाइव ही होगा, कुछ भी नंबर हो सकता है। फिफ्थ नंबर हमारा क्या होगा, मेडियन होगा। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे, उसके बाद देखिए मोड करेंगे। मोड में क्या होता है कि जो नंबर है वो कितने जो है कौन सा नंबर रिपीट हो रहा है, तो रिपीटिशन को हम देखते हैं। जैसे इसमें टू जो है वो टू टाइम रिपीट है और थ्री जो है वो भी टू टाइम रिपीट है, ठीक है। तो टू और थ्री हमारे क्या हो गए यहाँ पे, टू और थ्री हमारे यहाँ पे मोड हो जाएंगे। नेक्स्ट बेटा अब आपको यहाँ पे ये जो इन्फॉर्मेशन है ये कंप्लीट करनी है कि जो हमने मीन मेडियन या जो भी निकाला है उससे रिलेटेड है ये। Is the mean of the data always from the given data, तो क्या बेटा जो डाटा गिवन होता है मीन हमेशा उसी से होता है, तो ऐसा तो ज़रूरी नहीं होता कि बेटा मीन उससे तो बिल्कुल नहीं होता, ठीक है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, ये चांस की बात है। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, नो हो जाएगा। ज़रूरी नहीं है कि मीन हमेशा उसी गिवन डाटा में से हो। Is it smaller than each observation, तो बेटा आपको जो भी नंबर दिए गए हों क्या मीन जो है उनसे स्मॉलर ही होगा, तो बिल्कुल ज़रूरी नहीं है बेटा। मीन नंबर काफ़ी सारे होते हैं, कुछ नंबर ऐसे होंगे मीन से छोटे भी होंगे, कुछ नंबर मीन से बड़े भी होंगे, ठीक है। तो वो जो है ज़रूरी नहीं है कि वो स्मॉल हो, तो ये भी नो हो जाएगा। Can it be bigger than each of the observation, तो हमने अभी किया कि वो बिगर भी हो सकता है स्मॉलर भी हो सकता है, तो इसका आंसर भी आपका नो हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, can a set of numbers have more than one mode, तो बेटा क्या एक नंबर में कोई भी जो सेट नंबर है जैसे हमने अभी देखा, तो क्या उसमें एक से ज़्यादा मोड हो सकते हैं, तो बिल्कुल हो सकते हैं। हमने अभी किया कि हमने जो मोड निकाला उसमें हमारे टू एंड थ्री दो मोड हैं, ठीक है ना, तो एक से ज़्यादा मोड हो सकते हैं। नेक्स्ट है, is the median always one of the numbers in the data, कि मेडियन जो है वो हमेशा डेटा के अंदर जो नंबर होगा उसी में से, वही उन्हीं में से कोई नंबर होगा, तो ये बिल्कुल ठीक है बेटा, मेडियन हमेशा उन्हीं में से कोई ना कोई, मतलब क्या है यहाँ पे जो है आपसे पूछा गया है कि क्या जो आपने अभी मेडियन निकाला वो जो है जो डाटा गिवन है उनमें से कोई नंबर है, तो बिल्कुल हमारा वही एक नंबर आया है, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा, यस वो हमारा एक नंबर है, ठीक है। तो ये आपकी आज की worksheet हो गई बेटा, तो इसमें आप यस लिख देंगे। थ्री आपके नो हो गए और टू आपके यस हो गई। तो ये थी बेटा आपकी आज की मैथ्स की worksheet. हिंदी की worksheet आपकी ऑलरेडी अपलोड की जा चुकी है, वहाँ से विजिट करके आप उसको भी कंप्लीट कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर से कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thanks for watching. Have a nice day.